ये जो नगर निगम शिमला का चुनाव दो मई को होना तै हुआ है इसमें आपको मालूम है कि ये जो नगर निगम का चुनाव इस बार होने जा रहा है वो तै करेगा कि शिमला के विकास की दिशा की सोर जाएगी क्या ये विकास की दिशा ये जो पीछले पांच वर्षों में जो भाजपा की नगर निगम और प्रदेश की सरकार रही है इसके द्वारा जो सेवाओं का निजी करण है इसके द्वारा जो जनता के ऊपर टैक्स के नाम पर आर्तिक बोज़ डालने का जो कारे किया गया है और इसके साथ-साथ जो शिमला शेहर के नगर निगम की संपतिया है जिसका सौमित्व इस शेहर की जनता का है उनको बेचने का का म जो किया है हमारी पार्टी CPIM जो है इन नीतियों के खिलाब एक विकल्ग के रूप में जो है इस चुनाव में उत्री और आप तो मालूम है कि 2012 से 17 तक जो CPIM का कारे काल रहा है बेशक संख्या कम थी उस समय भी आप सब को मालूम मेर डेप्टी मेर और दो पार्शद हमारे थे परंतु आ जगनिगम शिमला के इत्यास में एक नई दिशाक जो है उस समय शेयर के विकास को दी गई थी और जिसको बाजपा ने पूरी तरह से तैस्नेस किया है इस बारी भी हमारी पार्टी जो है जो हमारे पार्शद है उस विकल्पिक नीतियों को लेकर जो 2012 से 17 तक जो CPIM के निति है करमचारी है चात्र है उसको करने के लिए जो किया है इनी विकल्पों के साथ हमारी पार्टी इस चुनाव में उत्री है और जिस बरकार से आप देखे हैं कि जो लोग आज त्रस्त हैं शिमला शेयर की जनता ये बाजपा की नीतियों से और जो कॉंग्रेस ने आते ही काम किया है आपने पाणी की दरों के वो जो रेट हैं वो बढ़ा दिये कुड़ा आज आप देख रहे हैं 2017 में उस समय 40 रुपे प्रती घरता प्रती मां जो है घ्रेली उदर है आज 117 तारा है यह जो नीतियां दोनों पाटियों के इसके खलाब इन विकल्पिंग नीतियों के यह जो संगर्ष हमारा जो बाहर रहा है आप देख लें पांच वर्षों के अंदर यही लाजंडा है सीपिय में जो जनता की मांगों को लेकर जो है संगर्ष करती है यह संगर्ष यह वाज शिमला शहर की जनता के वाज यह हैं जो हमारे लोग हैं इसको लेकर जाएंगे त बुद्धे के साथ जो है हम यहाँ पर आज शिमला शहर में नगर निगों के चुनाव में उत्रे